अगर आप लोग CBSE Compartment स्टूडेंट हो, यानी कि आपको कंपार्टमेंट का एग्जाम देना और साथ ही में अगर आप लोग CBSE में Improvement Exam देना चाहते हो, अगर आपको अपने मार्क्स को बढ़वाना है, ये वीडियो को बहुत इंपॉर्टेंटली देखना, ये वीडियो तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट ये बता दूं, आप लोगों में से जितने लोगों ने भी रीवैल्यूएशन के लिए डाला था, अपनी कॉपी को रीचेक के लिए डाला था, आप लोगों के रिजल्ट्स आपके पास आ चुके होंगे, जिसमें से कि बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनका एक सब्जेक्ट में कंपार्ट लगा था और उन्होंने रीवैल्यूएशन के लिए डाल दिया था, तो आपका अभी तक आ चुका होगा। अगर रीवैल्यूएशन में आपके मार्क्स बढ़े हैं और आप कंपार्टमेंट से बच के पास हो चुके हो तो कॉन्ग्रेचुलेशन। और अगर आपका अभी भी कोई भी मार्क्स उसमें नहीं बढ़ा है, यानी कि नो चेंजेस हुआ है, तो आपको बता दूं कि आपको आज के आज ही उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कंपार्ट के लिए अप्लाई करना होगा। साथ ही में अगर आप Improvement Exam देना चाहते हो, जिसके बारे में मैं आगे और बात करूंगा, तो पहले तो बता दूं कि कंपार्टमेंट और इंप्रूवमेंट में अप्लाई करने का आज लास्ट डेट है। आज के आज आपको इसमें अप्लाई करना होगा विदाउट लेट फाइन। इसके अलावा अगर आप करते हो कल और परसों में तो आपको लेट फाइन भी भरना पड़ेगा। आज के आज रात के 11 बजे से पहले अगर आप अप्लाई करते हो तो विदाउट लेट फाइन आपकी एप्लीकेशन हो जाएगी फॉर इंप्रूवमेंट और फॉर कंपार्ट एग्जाम। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज। अभी फिलहाल के लिए तुम सभी लोगों को अगर आगे जाके तुमको कोई सा भी एग्जाम देना है या फिर अगर तुम CBSE लेवल पे ही अगर अपनी प्रिपरेशन को और आगे कंटिन्यू रखना चाहते हो, तो मैं बता दूं आप लोगों के लिए अभी अनलॉक 25 चल रहा है, जिसमें कि आप लोग अनअकैडमी के सभी सब्सक्रिप्शन पे, चाहे वो CLAT का हो या किसी भी चीज का हो, उस पे आपको 25% ऑफ मिल रहा है यूजिंग द कोड PDNS10। और ये ऑफर आपका जो है जून 17 तक वैलिड है अभी। और मैं बता दूं आप लोगों के लिए कि आपके लिए CLAT एश्योर जो है, जिसमें कि आप लोगों को अगर आप लोग CLAT एग्जाम क्लियर नहीं कर पाते हो और आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो और अगर आप CLAT नहीं क्लियर कर पाते हो तो आपको नेक्स्ट ईयर बिल्कुल फ्री सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, एक्सटेंड हो जाएगा। और ये जो है यार, ये आपके प्लस के 12 मंथ अबव पे एप्लीकेबल है, या फिर आप आइकॉनिक के कोई से भी सब्सक्रिप्शन को लेते हो तो। और साथ ही साथ CLAT का फ्री स्कॉलरशिप मॉक टेस्ट आपका दोबारा होने वाला है ऑन जून 18 2 PM, रेडी रहना। इसमें 1.25 करोड़ तक का स्कॉलरशिप मिलने वाला है और इसके थ्रू आप लोग अपनी CLAT की प्रिपरेशन को और भी ज्यादा कम पैसों से में और स्कॉलरशिप के थ्रू कर सकते हो। साथ ही मैं आपको यह भी बता दूं कि आप लोगों के CLAT printed mock test series, जिसमें कि 10 सेक्शनल और 10 फुल लेंथ मॉक है, आप लोगों को मिल रहा है विथ योर सब्सक्रिप्शन और ये आपके घर पे प्रिंटेड डिलीवर्ड हो जाएगा। और तो और आपके स्क्रीन पे भी आपको जून 2023 का टेस्ट सीरीज कैलेंडर दिख रहा होगा, जिसमें कि आपके पास दो फ्री टेस्ट है और बाकी सारे जो है वो प्लस यूजर के लिए टेस्ट है। तो अभी बेस्ट मौका यार, प्लस पे भी आपको 25% ऑफ देखने को मिल रहा है। और हाँ, ना ही सिर्फ इतना बल्कि आपके लिए बहुत सारे बैचेस लॉन्च हो गए हैं फॉर योर CLAT, जैसे कि आपका लेवल अप बैच जो कि आपका 2024 के CLAT, एलेट, स्लैट, एलसेट, MHCET में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा with the top educator. Ace legal batch जो कि आपका बिगिनर बैच है फॉर CLAT 2025, और उसके साथ साथ मिशन बैच आपका जो कि है 2025 के लिए, जो कि है आपका integrated batch for CLAT and boards both और विद द टॉप एजुकेटर्स। तो आपको मैं बता दूं सभी चीजों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोड यूज करना मत भूलना PDN10, तो बेस्ट और बेटर डिस्काउंट। जाओ फटाफट जाके सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन से चेकआउट कर सकते हो। अब बता देता हूं सबसे पहली बात कि जिनका भी कंपार्ट लगा है आपको तो कंपलसरी है कंपार्ट एग्जाम देना, अगर आप फर्दर एजुकेशन को प्रोसीड करना चाहते हो तो, जो कि मेरे को पता है कि आप लोगों में से सब लोग करना चाहते हो। बट improvement exam जो है ये किन के लिए? Improvement exam उन बच्चों के लिए जिनका कि एग्जाम में मार्क्स नहीं आया उतना जितना कि उनको चाहिए था, और वो लोग चाहते हैं कि वो लोग आगे चल के फर्दर एजुकेशन को और भी आसानी से प्रोसीड कर पाए, यानी कि वो लोग चाहते हैं अपना मार्क्स को बढ़वाना। Improvement exam किनको देना चाहिए? Improvement exam उनको देना चाहिए जिनको अपना मार्क्स को 75% या उससे ज्यादा बनवाना है। अगर आप जेई या फिर नीट के लिए सोच रहे हो और आप चाहते हो कि मेरा 75 से ऊपर बन जाए परसेंटेज और आपका अभी 73, 72, 70 या इनफैक्ट 65 भी बन रहा है, तब भी आप किसी एक सब्जेक्ट में जिसमें आपका सबसे कम मार्क्स है आप उसमें improvement exam देके अगले साल जब सारे बच्चे एग्जाम देंगे, लेकिन वो याद रखना कि वो अगले साल के पैटर्न जो हो रहेगा उसी पे आपका एग्जाम होगा सेम टू सेम। तो आप अगले साल जितने भी बच्चे बोर्ड दे रहे होंगे उनके साथ आप उस पर्टिकुलर एग्जाम के डे पे एग्जाम दोगे और फिर आपको एक नया मार्कशीट मिलेगा फॉर दैट सब्जेक्ट, जिसके साथ आप लोगों का जो प्रॉपर जो आपका पूरा पूरा कहते हैं परसेंटेज होगा वो बढ़ जाएगा अकॉर्डिंगली। जैसे मान लो कि अभी तुम्हारा 55, जैसे मान लो अभी तुम्हारा 70% बन रहा है लेट सपोज, और अगर तुम लोगों का जो नया मार्क्स है जो ज्यादा मार्क्स आएगा उसको ऐड करने के बाद वो 76 बन रहा है, तो उसके बाद से तुम कहीं भी अपना मार्क्स डालोगे तो 76 डालोगे। तो मैं बता देता हूं स्पेशली अगर तुम एक ड्रॉपर हो तो आपको Improvement Exam देना चाहिए अगर आपका 75 से कम है, और अगर आप एक ड्रॉपर नहीं हो और आप आगे चल के कुछ ऐसे चीजों में जाना चाहते हो जहां पर परसेंटेज की रिक्वायरमेंट है तब भी आपको देना चाहिए। Improvement Exam का एप्लीकेशन का डेट भी आज लास्ट डे है, अगले दो दिन आपको फाइन के साथ देना पड़ेगा, दो हजार रुपये फाइन लग रहे हैं। उससे बेटर है आज आप आज के आज अप्लाई कर दो। अप्लाई करना बहुत ही आसान है, cbse के साइट से जाके आप Improvement Exam के लिए अप्लाई कर सकते हो। और जितने बच्चे कंपार्टमेंट वाले हैं आप लोग भी cbse के साइट से जाके अपना compartment exam के लिए अप्लाई कर सकते हो। Today is the last day to apply, मैंने दोबारा बोल दिया, इसलिए मैंने इसको बहुत ही इंपॉर्टेंटली आपके लिए अपडेट यहां पर डाल दी है, जिससे कि आपका आई होप कि कुछ ना कुछ या फिर बहुत ज्यादा हेल्प हो जाए, ठीक है। और तो और ये भी बता देता हूं, जितने भी बच्चे सीयूईटी वाले हैं आप लोगों के लिए कल शाम 4 बजे मैं एक वीडियो डाल दूंगा जिसमें कि मैं सीयूईटी अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट देने वाला हूं, उसके लिए भी रेडी रहना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। और चैनल पे कंपार्ट रिलेटेड जो भी स्ट्रैटेजी वीडियोस है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, तो चैनल के वीडियो सेक्शन में चले जाना, तुमको कंपार्ट की स्ट्रैटेजी वीडियो वहां से देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, bye bye, take care and peace. जय हिंद, वंदे मातरम।